Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhry, I am Dr. Catract and Refractive Surgeon आज आपको चश्मा हटाने की एक different technique दिखा रहा हूँ जिसको कहते है RLE RLE का full form है Refractive Lens Exchange कुछ लोग इस procedure को CLE भी कहते है जिसका full form है Clear Lens Extraction So basically ये एक तरह का चश्मा हटाने का procedure है जहाँ पे एक इनसान की आँख का जो कुदरती Lens है उसको निकाल दिया जाता है और उसकी जगा पर एक ऐसा Lens डाला जाता है जिसमें कुदरती Lens और उस इनसान के जो चश्मे की power है दोनों चीज़े एक ही Lens में combine करके आँख में डाल दी जाती है ये procedure usually उन लोगों के लिए choose करा जाता है जिनका laser से चश्मा नहीं हट सकता जैसे मैंने आपको बताया है कि laser में contura vision की technology आजकल सबसे advance मानी जाती है अगर laser से एक इनसान का चश्मा नहीं हट सकता तो हम लोग try करते हैं ICL से हटा दे तो ICL भी एक तरह का procedure होता है मैंने आपको बताया है कि आँख में lens डाल के चश्मा हटाया जाता है और अगर ICL के लिए भी patient eligible नहीं होता फिर हम RLE या CLE से चश्मा हटा सकते हैं तो अकसर लोगों के मन में ये doubt होता है कि doc सब ICL और RLE इन दौनों में क्या फरक है देखें ICL procedure जो है इसमें आँख के अंदर सिरफ एक lens डाला जाता है कुछ निकाला नहीं जाता कुछ exchange नहीं करा जाता लेकिन RLE procedure में जो कुदरती lens है उसको निकाल दिया जाता है और उसकी जगा पर एक नया lens डाला जाता है जिसमें कुदरती lens और चश्मे की power दोनों combined होती है आज कल की latest technology से हम RLE operation में भी patient को दूर की नजर, beach की नजर और past की नजर तीनों types की नजर बिना चश्मे के दे सकते हैं तो अक्सर लोग के मन में मेरे patient में से ये भी पूछते हैं कि कैसे पता चलेगा कि हमारा laser वाला operation contura होगा कि ICL वाला operation होगा कि RLE वाला operation होगा वेल ये तो अफकोर्स आपके सारे test करके पता चलता है लेकिन मोटा मोटा अगर हम समझना चाहें तो हम ये समझ सकते हैं कि छोटे numbers के लिए अगर number आपका 8 से कम है तो usually laser वाला option जैसे contura vision को choose करा जाता है अगर number उससे high है तो ICL को option होता है लेकिन ICL के लिए एक बहुत important condition होती है कि आँख में ICL डालने की जगा होनी बहुत ज़रूरी है और वो जगा जो है वो minimum 2.8 mm होनी चाहिए जिसको हम लोग कहते हैं ACD या anterior chamber depth तो अगर ये जगा नहीं है तो फिर हमें आपका RLE पे shift करना पड़ता है वेल तो उमीद करता हूँ इस वीडियो से आपको RLE procedure के उपर और clarity मिली होगी तीनों procedures, laser वाला procedure, ICL वाला procedure, RLE वाला procedure, तीनों ही procedures आज की date में बहुत कारगर हैं, बहुत safe हैं और पूरी तरह से हम चश्मे का number इससे हटा सकते हैं तो again आपके मन में और कोई भी problem हो तो मेंसे comment section में जरूर पूछिए तब तक के लिए thank you very much and I'll be back soon